तो Marvel की एक्समैन नाम की super hero team Justice League और एवेंजर्स की तरह ही पूरी दुनिया में बहुत फेमस है और इसके फेमस होने का सबसे बड़ा रीजन है एक्समैन टीम के mutants. Mutants basically Marvel universe के ऐसे बींग्स हैं जो कि बेसिकली है तो ह्यूमन ही, लेकिन इनकी बॉडी के अंदर एक ऐसा एक्स जीन पाया जाता है जिस एक्स जीन की वजह से इन म्यूटेंट्स के अंदर कुछ कमाल की सुपर पावर्स आ जाती है और हर एक म्यूटेंट की पावर अलग अलग होती है। जैसे कि कोई म्यूटेंट हवा में फ्लाई कर पाता है, कोई अपने आप को बहुत जल्दी हील कर पाता है, कोई दूसरों के दिमाग को पढ़ पाता है और यहाँ तक कि इनमें एक आधे तो ऐसे भी हैं जो कि अखियों से लेजर बीम भी मारते हैं, जैसे कि साइक्लॉप्स। तो इसीलिए आइए आज की इस वीडियो के अंदर हम Marvel Universe के इन्हीं सारे म्यूटेंट्स की बात करते हैं और जानते हैं Marvel के टॉप 15 सबसे पावरफुल म्यूटेंट्स के बारे में। सो आज की वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, इसीलिए आप सभी इसे पूरा एंड तक जरूर देखें और अगर आप में से कोई हमारे चैनल को पहली बार देख रहा है तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि जैसे ही हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो वैसे ही आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो चलिए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Zombie Apocalypse.
नंबर 15 स्टॉर्म। तो स्टॉर्म एक बहुत ही पावरफुल म्यूटेंट होने के साथ साथ एक्समैन टीम की एक बहुत ही फेमस मेंबर भी है। स्टॉर्म का रियल नेम ओरोरो मुनरे है जो कि बिलोंग करती है अफ्रीका से। स्टॉर्म की म्यूटेंट पावर्स की बात की जाए तो इसके पास वेदर मैनिपुलेशन की पावर्स है जिनकी हेल्प से ये अपनी मर्जी से वेदर को चेंज और मैनिपुलेट कर सकती है। इसके साथ ही स्टॉर्म पूरे अर्थ के सबसे पावरफुल म्यूटेंट्स में से एक है एंड ये अपनी पावर्स की मदद से स्टॉर्म क्रिएट कर सकती है, हरिकेन्स बना सकती है, इलेक्ट्रिसिटी को मैनिपुलेट और जनरेट कर सकती है, थंडर अटैक्स कर सकती है, लाइटनिंग प्रोजेक्शन कर सकती है और इन सब के अलावा ये हवा में फ्लाई भी कर सकती है। स्टॉर्म एक ओमेगा लेवल म्यूटेंट है, लेकिन एक पावरफुल म्यूटेंट होने के साथ साथ वो एक रॉयल फैमिली से भी बिलोंग करती है क्योंकि स्टॉर्म की जो मदर होती है वो केनिया के एक बहुत ही बड़े ट्राइब की प्रिंसेस होती है। एंड अब क्योंकि स्टॉर्म की मदर की पूरी ट्राइब मैजिकल पावर्स का यूज कर पाती थी, इसीलिए वैसी कुछ पावर्स स्टॉर्म के अंदर भी होती हैं, जिस वजह से स्टॉर्म के अंदर म्यूटेंट पावर्स के साथ साथ मैजिकल पावर्स भी हैं। नंबर 14 वल्कन। तो वल्कन एक्समैन टीम के साइक्लोप्स का छोटा भाई है जिसका रियल नेम है गैब्रियल समर्स, लेकिन अपने भाई साइक्लोप्स से छोटा होने के बाद भी ये उसके मुकाबले भी कई ज्यादा पावरफुल है। वल्कन की म्यूटेंट पावर्स बहुत कमाल की है एंड इसीलिए अगर इसकी म्यूटेंट पावर्स की बात की जाए तो वल्कन एनर्जी को मैनिपुलेट कर सकता है, एनर्जी को कंट्रोल कर सकता है, किसी और की एनर्जी को अब्सॉर्ब कर सकता है और इन सब के साथ साथ वो एनर्जी ब्लास्ट भी फायर कर सकता है। इनके अलावा वल्कन हवा में फ्लाई कर सकता है, टेलीकिनेसिस कर सकता है, अपनी बॉडी को बहुत तेजी से हील कर सकता है एंड इसी तरह से और भी कई सारी चीजें कर सकता है। नंबर 13 मिस्टर एम। तो ये मिस्टर एम म्यूटेंट्स का एक बहुत ही नया मेंबर है जो कि सबसे पहले सामने आया था Marvel कॉमिक्स में साल 2004 के अंदर। मिस्टर एम बेसिकली एक मिस्टीरियस पर्सन है क्योंकि Marvel कॉमिक्स के अंदर भी इसके बारे में ज्यादा कुछ भी नहीं बताया गया, लेकिन हाँ Marvel कॉमिक्स के अंदर ये जरूर बताया गया है कि ये मिस्टर एम बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। मिस्टर एम Marvel का एक ओमेगा लेवल म्यूटेंट है एंड इसकी पावर्स इतनी सुपीरियर है कि ये मैटर मैनिपुलेशन तक कर सकता है एंड इसीलिए इसकी पावर्स में शामिल है matter manipulation, transmutation, electricity generation, power absorption, air manipulation और तो और ये किसी लिविंग थिंग के साइज को छोटा या फिर बड़ा भी कर सकता है।
Number 12, होप समर्स। तो होप समर्स भी Marvel की ज्यादा पुरानी कैरेक्टर नहीं है, क्योंकि ये Marvel कॉमिक्स में सबसे पहले सामने आई थी नवंबर 2000 में आई एक्समैन वॉल्यूम 205 के अंदर। होप समर्स की ओरिजिन की बात करें तो इसकी ओरिजिन थोड़ी सी डिफरेंट है, और वो इसीलिए क्योंकि Marvel कॉमिक्स के हाउस ऑफ एम इवेंट्स के बाद जब होप समर्स का बर्थ होता है तब केबल उसे अपने साथ फ्यूचर में ले जाता है और फिर उसके बाद वो उसका फादर बनकर उसकी देखभाल भी करता है और उसे ट्रेनिंग भी देता है। इसके अलावा अगर बात करें होप समर्स की पावर्स की तो उसकी पावर्स भी बहुत हाई लेवल की है, क्योंकि ये खुद भी एक ओमेगा लेवल की म्यूटेंट है और इसके साथ ही ये उन गिने चुने कैरेक्टर्स में से भी एक है जो कि Marvel के फिनिक्स फोर्स को अपनी बॉडी के अंदर होल्ड करने का दम रखते हैं। इन सब के साथ ही होप समर्स के पास कई सारी पावर्स हैं, जैसे कि वो पावर्स को मैनिपुलेट कर सकती है, किसी दूसरे की पावर्स को कॉपी कर सकती है एंड उसी दूसरे की पावर्स को उसी के अगेंस्ट यूज कर सकती है। इनके अलावा वो टेलीपैथी भी कर सकती है, टेलीकिनेसिस भी कर सकती है एंड हवा में फ्लाई भी कर सकती है। Number 11, Iceman. तो ये आइसमैन Marvel कॉमिक्स के अंदर सबसे पहले सामने आया था सितंबर 1963 में आई एक्समैन के इशू 1 के अंदर एंड इसीलिए ये आइसमैन एक्समैन के फाउंडिंग मेंबर्स में से एक है। आइसमैन का रियल नेम रॉबर्ट ड्रेक है और जैसा कि हम इसके नाम से ही जान सकते हैं कि इस म्यूटेंट के पास ऐसी पावर्स हैं जिसका यूज करके ये ना सिर्फ अपनी बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकता है बल्कि ये अपने आसपास के भी टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकता है और सब कुछ बर्फ में जमा सकता है। ये आइसमैन टेम्परेचर को कम करके अपनी बॉडी को इतना ठंडा कर सकता है कि इसकी पूरी बॉडी आइस की बन जाती है एंड इसकी इसी पावर की वजह से भी इसका नाम आइसमैन पड़ता है। आइसमैन भी एक ओमेगा लेवल का म्यूटेंट है एंड इसीलिए अगर हम इसकी एबिलिटीज की बात करें तो वो है थर्मोकाइनेसिस, हाइड्रोकाइनेसिस और मॉइस्चर कन्वर्जन, यानी कि ये इतना ज्यादा पावरफुल है कि ये पानी को बर्फ में जमा सकता है और अपने दुश्मन को उसके अंदर दफना सकता है। हालांकि इस आइसमैन की एक बड़ी वीकनेस भी है और वो वीकनेस ये है कि आइसमैन अपनी पावर्स को ज्यादा लंबे टाइम तक यूज नहीं कर सकता, इसीलिए इसे जिसको भी निपटाना होता है ये उसे फटाफट निपटा देता है। नंबर 10, नेमर। तो नेमर Marvel का पहला म्यूटेंट है जो कि Marvel कॉमिक्स में सबसे पहले अपीयर हुआ था साल 1939 में आई मोशन पिक्चर्स फनीएस्ट वीकली के इशू 1 के अंदर। नेमर बहुत ही ज्यादा पावरफुल है क्योंकि इसके पास सुपर स्ट्रेंथ के साथ साथ सुपर ह्यूमन ड्यूरेबिलिटी भी है। नेमर फिजिकली इतना ज्यादा पावरफुल है कि जब तक वो पानी के अंदर रहता है तब तक उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ हल्क के बराबर रहती है और इस बात का प्रूफ हमें Marvel कॉमिक्स के अंदर भी दिया गया है क्योंकि Marvel कॉमिक्स के अंदर नेमर और हल्क की फाइट एक बार पानी के अंदर होती है और पानी में फाइट होने की वजह से नेमर हल्क के ऊपर काफी ज्यादा भारी पड़ता है। इन सब के साथ साथ Marvel कॉमिक्स के अंदर नेमर अटलांटिस का राजा भी है, लेकिन वहीं पर अगर हम MCU की बात करें तो Marvel का एक पावरफुल म्यूटेंट यानी कि नेमर MCU में अटलांटिस का नहीं बल्कि टालोकांस का राजा है, जिसे उसकी प्रजा कहती है कुकुलकान। लेकिन बिल्कुल कॉमिक्स की तरह ही MCU के अंदर भी नेमर पूरे अंडर वाटर्स को रूल करता है। नंबर 9, रोग। तो रोग की पावर सच में बहुत कमाल की है और वो इसीलिए क्योंकि रोग के पास ऐसी पावर्स हैं जिनके जरिए ये किसी को भी टच करके उसकी पावर्स को ऑब्जॉर्ब कर सकती है। रोग फिजिकली ज्यादा पावरफुल नहीं है, लेकिन अपनी इस खास एबिलिटी की वजह से ही रोग का नाम भी सबसे पावरफुल Mutants में गिना जाता है। Number 8, मैग्नीटो। तो मैग्नीटो Marvel का एक ऐसा म्यूटेंट है जो कि जितना ज्यादा पावरफुल है उतना ही ज्यादा पॉपुलर भी है एंड मैग्नीटो को सारे Marvel फैंस पसंद करते हैं। बात करें मैग्नीटो की पावर्स की तो जैसा कि आप सभी इसके नाम से ही जान सकते हैं कि इसकी पावर्स मेटल और मैग्नेट से जुड़ी हुई है, यानी कि मैग्नीटो दुनिया के किसी भी मेटल को कंट्रोल कर सकता है और उसे अपने लिए इस्तेमाल भी कर सकता है और अपनी इसी स्पेशल पावर की वजह से एक ओमेगा लेवल म्यूटेंट ना होते हुए भी मैग्नेटो एक्सट्रीमली पावरफुल है। Number seven, apocalypse. तो एल सेवन यानी कि एपोक्लिप्स Marvel का पहला म्यूटेंट है। पहला मतलब सबसे पहला, यानी कि ये एल सेवन पहला इंसान होता है जिसकी बॉडी के अंदर सबसे पहले एक्स जीन डेवलप होता है और फिर उसी म्यूटेशन की वजह से वो एक म्यूटेंट बन जाता है। एल सेवन बिलोंग करता है एंशिएंट इजिप्ट से, जिसका मतलब ये आदमी बहुत पुराना है। इसके अलावा अगर बात करें इसकी पावर्स की, तो ये अपनी बॉडी के मॉलिक्यूल्स को कंट्रोल कर सकता है एंड इसी एबिलिटी की वजह से एल सेवन ऑलमोस्ट इमोर्टल भी है। इसके अलावा इसकी अदर पावर्स है शेप शिफ्टिंग करना, अपने साइज को छोटा या बड़ा करना, मॉलिक्यूल्स की हेल्प से वेपन्स को क्रिएट करना, खुद को बहुत ही जल्दी हील कर लेना, एनर्जी को अब्सॉर्ब करना और तो और एनर्जी ब्लास्ट को फायर करना। इन सब के साथ साथ एपोक्लिप्स अपनी बॉडी की कॉन्शियसनेस को किसी और की बॉडी में भी डाल सकता है एंड अपनी इसी एबिलिटी का इस्तेमाल करके ये हजारों सालों से जिंदा है, क्योंकि जब भी इसे नए शरीर की जरूरत पड़ती है तो ये जल्दी से अपना शरीर बदल लेता है। Number six, Kid Omega. तो किड ओमेगा जिसका नाम क्वांटम क्वायर है, वो Marvel कॉमिक्स के अंदर सबसे पहले सामने आया था साल 2003 में आई न्यू एक्समैन के इशू 135 के अंदर। ये किड ओमेगा बेसिकली एक छोटा सा बच्चा है जो कि प्रोफेसर एक्स के म्यूटेंट स्कूल के अंदर पढ़ता है, लेकिन काफी कम उम्र के अंदर ही ये कई सारे लोगों को जान से मार देता है और ये पूरी तरह से ह्यूमैनिटी के खिलाफ हो जाता है। ये किड ओमेगा एक ओमेगा लेवल का म्यूटेंट है एंड अगर बात करें इसकी पावर्स की तो ये एक हाई लेवल का टेलीपैथ है, इसीलिए ये टेलीपैथी और टेलीकिनेसिस दोनों में ही बहुत माहिर है। हालांकि इसकी टेलीपैथिक पावर्स प्रोफेसर एक्स या फिर जीन ग्रे जैसी तो नहीं है, लेकिन तब भी ये काफी ज्यादा पावरफुल है। Number five, professor X. तो प्रोफेसर एक्स यानी कि डॉक्टर चार्ल्स जेवियर पूरे Marvel Universe के Most Powerful Mutants में से एक है। प्रोफेसर एक्स की पावर्स की बात की जाए तो इनके पास है टेलीपैथिक पावर्स, लेकिन जैसी टेलीपैथिक पावर्स प्रोफेसर एक्स के पास है वैसी और किसी के पास नहीं है, यानी कि ये Marvel के सबसे पावरफुल टेलीपैथ है। प्रोफेसर चार्ल्स जेवियर टेलीपैथी के मास्टर हैं और इनके ब्रेन को सबसे पावरफुल माना गया है, और वो भी सिर्फ म्यूटेंट्स में नहीं बल्कि पूरे Marvel Universe में। इनके अलावा अगर प्रोफेसर एक्स की एबिलिटीज की बात की जाए तो ये टेलीपैथी और टेलीकिनेसिस कर सकते हैं, टेलीपैथिक इल्यूजन्स दिखा सकते हैं, किसी दूसरे के माइंड को रीड कर सकते हैं और माइंड कंट्रोल भी कर सकते हैं। यानी कि प्रोफेसर एक्स का दिमाग इतना पावरफुल है कि वो एक जगह बैठे बैठे न सिर्फ किसी के दिमाग को पढ़ सकते हैं बल्कि उसके दिमाग को कंट्रोल भी कर सकते हैं। Number four, Jean Grey. तो सबसे पावरफुल म्यूटेंट्स की लिस्ट में जीन ग्रे प्रोफेसर एक्स से भी ऊपर है और ऐसा इसीलिए क्योंकि जीन ग्रे की पावर्स प्रोफेसर एक्स से काफी सुपीरियर है। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि जीन ग्रे प्रोफेसर एक्स से ज्यादा बेहतरीन टेलीपैथ है, क्योंकि टेलीपैथी के अंदर प्रोफेसर एक्स जीन ग्रे से काफी सुपीरियर है। लेकिन हाँ, अगर ऑल ओवर पावर्स की बात करें तो जीन ग्रे ज्यादा पावरफुल है। जीन ग्रे भी एक ओमेगा लेवल की म्यूटेंट है एंड अगर इसकी पावर्स की बात की जाए तो ये भी टेलीपैथी और टेलीकिनेसिस के अंदर बहुत माहिर है। इनके अलावा वो किसी के दिमाग को पढ़ सकती है, उसके दिमाग के अंदर घुस के सारी जानकारी जान सकती है और तो और वो किसी के दिमाग को अपने कंट्रोल में भी कर सकती है। लेकिन हाँ, जो चीज जीन ग्रे को सबसे ज्यादा पावरफुल बनाती है वो है जीन ग्रे की फीनिक्स फोर्स पावर्स, और वो इसीलिए क्योंकि Marvel की एक पावरफुल एंटिटी जिसका नाम फीनिक्स फोर्स होता है वो जीन ग्रे के साथ बॉन्ड हो जाती है, जिसके बाद जीन ग्रे के पास फीनिक्स फोर्स की भी पावर्स आ जाती है। Number three, लीजन। तो लीजन जिसका रियल नेम डेविड हॉलर है वो और कोई नहीं बल्कि प्रोफेसर एक्स का बेटा है। लेकिन प्रोफेसर एक्स का ये बेटा अपने बाप से भी ज्यादा पावरफुल है। प्रोफेसर एक्स का बेटा होने की वजह से लीजन के पास बाय बर्थ ही टेलीपैथिक और टेलीकाइनेटिक पावर्स हैं। लेकिन लीजन की पावर्स तब बढ़ जाती है जब इसे दिमाग की एक बीमारी हो जाती है, क्योंकि इस बीमारी की वजह से लीजन अपने दिमाग के अंदर कई और सारी पर्सनैलिटीज को डेवलप कर लेता है। लेकिन हाँ, पर्सनैलिटीज के डेवलप होने के साथ ही इसका पावर लेवल भी बढ़ता जाता है, क्योंकि एज ऑफकोर्स इसकी पावर्स इसके दिमाग से जुड़ी है। और अगर इसकी एबिलिटीज की बात की जाए तो एज अ पावरफुल टेलीपैथ ये माइंड रीडिंग कर सकता है, माइंड को कंट्रोल कर सकता है, मैटर को कंट्रोल कर सकता है, टेलीपैथी और टेलीकिनेसिस कर सकता है, शेप शिफ्टिंग कर सकता है, एनर्जी को क्रिएट कर सकता है और तो और चीजों के आर पार भी देख सकता है। Number two, onslaught. तो ऑनस्लॉट बेसिकली एक साइकिक एंटिटी है, एक ऐसी एंटिटी जो कि प्रोफेसर एक्स और मैग्नेटो की वजह से पैदा होता है। असल में Marvel कॉमिक्स के एक इवेंट के अंदर मैग्नेटो एक ही दिन में कई हजारों लोगों को जान से मार देता है, लेकिन फिर उसी चीज को देखते हुए एक्समैन की पूरी टीम मैग्नेटो को रोकने के लिए आती है। बट जैसे ही एक्समैन मैग्नेटो को रोकने आते हैं उसी टाइम पर मैग्नेटो वुल्वरीन की बॉडी से सारे एडमेंटियम क्लॉज को बाहर निकाल देता है, जिस वजह से वुल्वरीन की पूरी बॉडी में पेन होने लगता है और वो दर्द के मारे चिल्लाने लगता है। बट फिर इसी चीज को देखते हुए प्रोफेसर एक्स अपनी टेलीपैथिक पावर्स का यूज करके मैग्नेटो के दिमाग के अंदर घुस जाते हैं, लेकिन जैसे ही प्रोफेसर एक्स अपनी टेलीपैथिक पावर्स को मैग्नेटो के दिमाग के ऊपर यूज करते हैं वैसे ही मैग्नेटो उन्हें रोकने की कोशिश करता है। बट उसी टाइम पर उन दोनों के दिमाग की पावर्स कंबाइन हो जाती है और फिर उसके मिलने से एक नई एंटिटी का क्रिएशन होता है। और क्योंकि मैग्नेटो के दिमाग के अंदर बहुत ही ज्यादा गुस्सा और नफरत होती है, इसीलिए वो नई एंटिटी भी बिल्कुल ही इवल होती है एंड उसी एंटिटी को कहा जाता है ऑनस्लॉट। और अब इसीलिए ऑनस्लॉट कोई प्रॉपर म्यूटेंट तो नहीं है, लेकिन अब क्योंकि यह Marvel के दो म्यूटेंट्स के दिमाग से पैदा हुआ है, इसीलिए Marvel कॉमिक्स के अंदर भी इसे काफी जगह एक म्यूटेंट ही माना गया है। Number one, Franklin Richards. तो फ्रैंकलिन फैंटास्टिक फोर के मिस्टर फैंटास्टिक और सू स्टॉर्म का बेटा है, जो कि बाय बर्थ ही एक म्यूटेंट पैदा होता है। फ्रैंकलिन एक पावरफुल रियलिटी रैपर है और वो इसीलिए क्योंकि इसकी पावर्स इतनी सुपीरियर है कि ये रियलिटी तक को रैप कर सकता है। फ्रैंकलिन रिचर्ड्स इतना ज्यादा पावरफुल है कि उसे न सिर्फ सबसे पावरफुल म्यूटेंट माना जाता है, बल्कि उसके अलावा वो पूरे Marvel Universe के सबसे पावरफुल कैरेक्टर्स में से भी एक है। Marvel Universe के अंदर फ्रैंकलिन की पावर किसी गॉड से कम नहीं है। एंड अगर हम इसकी पावर्स की बात करें तो वो है matter manipulation, time travelling, psionic resistance, telepathy, telekinesis, energy creation, energy absorption, illusion creation और एनर्जी कंस्ट्रक्शन। इनके अलावा इसकी पावर्स है माइंड रीड करना, किसी के माइंड को कंट्रोल करना, फ्लाई करना, टेलीपोर्टेशन कर पाना और तो और पूरी की पूरी रियलिटी तक को चेंज करना। फ्रैंकलिन के पास ये सारी पावर्स है, जिसका मतलब वो ये सब कुछ कर सकता है। एंड इसीलिए अपनी इन्हीं सारी पावर्स के दम पर फ्रैंकलिन Marvel के सबसे पावरफुल म्यूटेंट्स की लिस्ट में नंबर वन पर आता है। तो दोस्तों यही थी वीडियो Marvel Universe के टॉप 15 सबसे पावरफुल म्यूटेंट्स के ऊपर। आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताएं, और अगर आप सभी मुझे कमेंट्स के अंदर कुछ और कहना चाहते हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट्स में कह सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। एंड आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।